नमस्कार मित्रों, ABHAY GYAAN PRODUCTION में आप सभी का स्वागत है। मैं विभा सिंह लेकर आई हूँ आपके लिए अप्रैल महीने का मासिक राशिफल। वृष राशि वालों, आइए चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसा रहने वाला है आपका अप्रैल महीना। लेकिन कहना चाहूँगी, अगर जो लोग पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ प्रेस bell icon, जिससे आपको आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलते रहें। तो आइए चलिए बताती हूँ कि अप्रैल महीना कैसा रहने वाला है। सूर्य इस मास व्यय भावगत गोचर करेंगे, श्री मंगल धर्म भावगत गोचर करेंगे, श्री बुध सात अप्रैल से आय भावगत गोचर करेंगे तथा 25 अप्रैल से व्यय भावगत गोचर करते हुए पहुँच जाएँगे। श्री बृहस्पति धर्म भावगत, श्री शुक्र लग्न भावगत गोचर करेंगे तथा श्री शनि भाग्य भावगत गोचर करेंगे। राहु का गोचर धन भावगत एवं केतु का गोचर अष्टम भाव में रहेगा। आप अगर ये भाषा नहीं समझ पा रहे हैं तो अब ये डिटेल में मैं बताती हूँ कि आपका कैरियर और व्यवसाय कैसा रहने वाला है। अप्रैल माह में आप अपने कैरियर के बारे में अधिक उम्दा किस्म की सोच को विकसित करेंगे, बहुत सोचेंगे, समझेंगे, अपने काम और चीज़ों को आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे, भरपूर कोशिश करेंगे, क्योंकि कैरियर के स्वामी श्री शनि भाग्य भाव यानी धर्म भावगत गोचर करेंगे। वहीं मंगल दिग्बली होकर आपके प्रवास एवं परदेश के कामों को सुधारते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिससे कैरियर के संबंध में लिए गए निर्णयों में आप बहुत हद तक सफल रहेंगे। चाहे आप तकनीक के क्षेत्रों में हों या फिर उत्पादन एवं विक्रय से संबंध रखने वाले हों या फिर प्रबंधन की धारा से जुड़े हुए हों, आपको इस माह कैरियर के क्षेत्रों में वांछित मुकाम मिलता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि बताया कि अगर आप घर के विषय में कोशिश कर रहे हैं, प्रवास के विषय में, तो भी, या विदेश के जाने के विषय में सोच रहे हैं तो भी ये काम आपका हो सकता है। तो आइए चलते हैं वृष राशि आपकी वित्तीय स्थिति की तरफ। वृष राशि वाले अपने आर्थिक स्थिति को और अच्छा बनाने के प्रयासों को और तेज़ी से देने में लगे हुए रहेंगे। इस माह इस राशि वालों को कर्म के स्वामी शनि एवं आय भाव के स्वामी गुरु के कारण अच्छे किस्म के लाभ होने के आसार, मजबूत आसार दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि मूल त्रिकोणगत लाभेश गुरु की स्थिति होने से तथा पाराशर मतानुसारेण पाप ग्रह भी यदि मूल त्रिकोण में स्थित है तो भी वह शुभ एवं मंगलकारी माना जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार आपके लाभ में अप्रैल मास में बढ़त होने के पूरे आसार दिखाई दे रहे हैं।
चलिए अब आपके प्रेम संबंध एवं रिलेशनशिप के विषय में बताती हूँ। मेष राशि वालों को परिवार के मामलों में कुछ भाग दौड़ करने की ज़रूरत बनी हुई रहेगी। हालाँकि यह माह आपके लिए शुभ एवं मंगल कामों की घड़ी को अपने आप में समेटे हुए रहेगा, जिससे उन्हें उत्पन्न कराने के लिए आपको अधिक सक्रिय होने की ज़रूरत बनी रहेगी। इस माह आप अपने घर, परिवार एवं समाज के सब, सभी के चहेते बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और ऐसा आप कुछ प्रयास में भी लगे रहेंगे, ये सब दोहराने में लगे रहेंगे कि मैं लोगों का चहेता बना हुआ रहूँ, लोग मेरी तारीफ़ करें। यदि पति या पत्नी के बीच कोई झगड़ा फसाद हो गया है तो उसके समाप्त होने के पूरे आसार दिखाई दे रहे हैं। अगर आपसे नाराज़ हैं तो आप उन्हें मना सकते हैं, समझा सकते हैं, गुस्से को शांत कर सकते हैं। आइए बढ़ती हूँ विद्यार्थियों के लिए शिक्षा और ज्ञान की तरफ। वृष राशि वालों को अपने संबंधित विषयों के प्रति और रुचि बढ़ाने की ज़रूरत बनती हुई दिखाई दे रही है। यदि आप पूरे मन से प्रयासों को तीव्र करेंगे तो निश्चित तौर पर सफलता आपके कदम चूमेगी, क्योंकि वृष राशि वालों की बुद्धि अप्रैल माह में कुशाग्र होती दिखाई दे रही है। उन्हें कोई महत्वपूर्ण सफलता की प्राप्ति होगी, क्योंकि शुभ ग्रह बृहस्पति ने आपके विद्या भाव से संबंध स्थापित किया हुआ है, जिससे शिक्षा एवं खेल व प्रतियोगी क्षेत्रों की सफलता मिलनी तय रहेगी। हालाँकि शनि का मौजूद होना आपको निराश एवं हताश करने की जुगत में भी लगा रहेगा, लेकिन सफलता आपको मिलेगी ही मिलेगी। तो आपको निराश या हताश बिल्कुल नहीं होना है। अगर थोड़ा सा लगता है कभी निगेटिविटी है तो बैठिए, थोड़ा ध्यान में जाइए, मेडिटेशन कीजिए, व्यायाम कीजिए। अब चलते हैं आपके स्वास्थ्य की तरफ कि कैसा रहने वाला आपका स्वास्थ्य। वृष राशि के जातकों को अपने शारीरिक बल में बढ़त का एहसास बना हुआ दिखाई देगा। आप जिस तेजी से काम करने के इच्छुक हैं उसी स्तर पर आपको सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। राशि स्वामी श्री शुक्र स्वराशिगत होकर आपके सुखों को बढ़ाने वाले रहेंगे। सेहत पहले से अधिक बलवती एवं पुष्ट बनी हुई रहेगी। वैसे रोगेश के कारण आपको कुछ छोटी मोटी परेशानियों से भी इनकार नहीं किया जा सकता। कुछ छोटी मोटी परेशानियाँ उत्पन्न हो सकती हैं, परेशान कर सकती हैं, पर बहुत बड़ी बात नहीं है। सेहत के शिथिल होने पर चिकित्सीय उपचारों को लेना जरूरी हो सकता है, तो डॉक्टर को दिखाइए। और ये समय तो वैसे भी ऐसा है कि जरा सी भी खांसी जुकाम को भी प्रॉब्लम हो रही है तो आपको उसे अवॉइड नहीं करना है। और सबसे पहली बात, आपको खुद जागरूक रहना है, घरों से बाहर नहीं निकलना है, लॉकडाउन में रहिए और जो चीज़ें चल रही हैं उनका साथ दीजिए, क्योंकि आपको अपने देश को बचाना है, अपने लोगों को बचाना है, समाज को बचाना है, भारतवर्ष को बचाना है। तो आपको अपनी सेहत का ध्यान देना होगा। और इसके अलावा आपको भी सूर्य भगवान का स्तोत्र का पाठ करना होगा। आदित्य हृदय स्तोत्र को पढ़िए। इस माह आप सूर्य का मंत्र ओम खाम ह्रीम होम सह सूर्याय नमः का जाप करें। लेकिन जब आप लोटे में सुबह जल लेंगे प्रातः का लाल रंग की रोली डालिए, उसमें लाल रंग का पुष्प लीजिए और जल चढ़ाते हुए में कहिए, ओम आदित्याय विद्महे मार्तंडाय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात। सूर्य भगवान का एक मंत्र और भी है, ओम जपा कुसुम शंकासम काश्यपेयम महादुतिम तमो अरिसर्व पापग्नम प्रणतो अश्मि दिवाकरम। आप अगर इतना नहीं कह पाते हैं तो आप ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, या आप गायत्री मंत्र भी बोलकर जल चढ़ा सकते हैं। तो ये था आपका अप्रैल महीना वृष राशि वालों। तो आपका पूरा महीना तो अच्छा दिखाई दे रहा है। विभा सिंह, मैं आपको अपने ABHAY GYAAN PRODUCTION की तरफ से आपके अग्रिम भविष्य की अनंत शुभकामनाएं देती हूँ और चाहती हूँ कि आप स्वस्थ रहें और तंदुरुस्त रहें। इसके लिए आपको इस समय में विशेषकर ध्यान रखना होगा क्योंकि निगेटिविटी चारों ओर है। आपको थोड़ा सा व्यायाम करना चाहिए और प्रातःकाल उठकर मेडिटेशन करना चाहिए। तो इसी के साथ ही मेरे साथ कहिए जो सर्वोपरि हैं भोलेनाथ, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।